व्यवहारिक स्थितियों में समीकरणों के अनुप्रयोग। उदाहरण। आज हम देखेंगे व्यवहारिक स्थितियों में समीकरणों के अनुप्रयोग से संबंधित उदाहरण, यानी examples related to application of equations in real life. उदाहरण एक, बाजार से सामान लाने के लिए आपके पास कुल सौ रुपए हैं। मान लीजिए कि आपने दाल एक्स रुपए की खरीदी। सब्जी की कीमत दाल की कीमत के आधे से पंद्रह रुपए ज्यादा थी। यह खरीदने के बाद आपके पास दस रुपए बच गए। क्या आप बता सकते हैं कि आपने दाल कितने की खरीदी? हमें दिया गया है कि दाल की कीमत एक्स रुपये है। सब्जी की कीमत दाल की कीमत के आधे से पंद्रह रुपये ज्यादा है, यानी एक्स बटा दो जमा पंद्रह, और हमारे पास दस रुपये बचे हैं। हम जानते हैं कुल रुपये बराबर सब्जी की कीमत जमा दाल की कीमत जमा बचे हुए रुपये। अतः हमारा समीकरण होगा एक सौ बराबर x जमा x बटा दो जमा पंद्रह जमा दस। पंद्रह जमा दस होता है पच्चीस। x और x बटा दो को जोड़ने के लिए हम क्या करेंगे? हम इसे ऐसे भी दर्शा सकते हैं, जहां पहले पद का हर एक और दूसरे पद का हर दो है। हम यहाँ एक और दो का एलसीएम लेंगे, जो होगा दो। x बटा एक को दो से गुना और दो से ही भाग करने पर हमें मिलेगा दो एक्स बटा दो। अब हम दो एक्स बटा दो और x बटा दो को आसानी से जोड़ सकते हैं। x को कॉमन लेने पर हमें मिलेगा बराबर तीन एक्स बटा दो। तो हमारा समीकरण होगा एक सौ बराबर तीन एक्स बटा दो जमा पच्चीस। दाल की कीमत पता लगाने के लिए हमें इस समीकरण को हल करना होगा, जिससे हमें x का मान ज्ञात हो जाएगा। इस समीकरण में अब हमें RHS में सिर्फ x का पद चाहिए, इसलिए हम 25 को RHS से LHS ले जाएंगे और जमा 25 बन जाएगा घटा 25। हमारा नया LHS होगा 100 घटा 25। हमारा नया RHS होगा तीन एक्स बटा दो, यानी हमारा समीकरण होगा पिछहत्तर बराबर तीन एक्स बटा दो।
अब RHS में तीन एक्स बटा दो की जगह हमें बस x चाहिए। दो RHS में तीन एक्स को भाग कर रहा था, इसलिए वह LHS में गुणा करेगा। हमारा नया LHS होगा पिछहत्तर गुना दो। हमारा नया RHS होगा तीन एक्स। अतः हमारा समीकरण होगा 150 बराबर तीन एक्स। X का मान निकालने के लिए अब हम LHS को तीन से भाग करेंगे, क्योंकि RHS में तीन x से गुना हो रहा है। हमारा नया LHS होगा 150 बटा तीन। हमारा नया RHS होगा x, यानी हमारा समीकरण होगा 150 बटा तीन बराबर x, यानी 50 बराबर x। कई बार हमें यह मिथ्या धारणा हो जाती है कि संख्याएं केवल RHS में और चर केवल LHS में ही होते हैं, परंतु ऐसा नहीं होता, क्योंकि दोनों पक्षों की अदला बदली करने पर भी वो समान रहते हैं। जैसे 50 बराबर x और x बराबर 50 दोनों समान हैं। समीकरण के RHS में चर x का मान 50 रखकर आप सत्यापित यानी वेरीफाई कर सकते हैं कि यह हल सही है। अतः अपेक्षित उत्तर होगा 50, यानी दाल की कीमत 50 रुपये थी। आइए एक और उदाहरण को समझते हैं। मान लीजिए आपके विद्यालय की कक्षा 7 में लड़कों की संख्या लड़कियों की संख्या के दो गुने से छह अधिक है। यदि कक्षा में कुल लड़कों की संख्या 30 हो तो लड़कियों की संख्या क्या होगी? क्या आप बता सकते हैं कि इसका समीकरण क्या होगा? आइए इस प्रश्न को हल करते हैं। यदि हम कक्षा में लड़कियों की संख्या को ए माने तो लड़कों की संख्या लड़कियों की संख्या से छह अधिक होगी। लड़कों की संख्या बराबर दो ए जमा छह। जैसा कि हमें प्रश्न में दिया हुआ है कि लड़कों की कुल संख्या 30 है, तो हमारा समीकरण कुछ इस प्रकार बनेगा। दो ए जमा छह बराबर तीस। आइए इसे हल करके कुल लड़कियों की संख्या का पता करें। जैसा कि हमने सीखा है, यहाँ समीकरण हल करने के लिए हमें बाईं ओर केवल a के पदों को रखना होगा। अतः हम 6 को LHS से RHS में स्थापन्न करेंगे, तो हमारा नया LHS होगा 2a। हमारा नया RHS होगा 30 घटा 6, जिससे हमें मिलेगा 2a बराबर 24।
A का मान ज्ञात करने के लिए हम RHS में 24 को 2 से भाग करेंगे। हमारा नया LHS होगा A, हमारा नया RHS होगा 24 बटा दो, यानी A बराबर बारह। अतः कक्षा में लड़कियों की कुल संख्या बारह होगी। आज हमने देखे व्यावहारिक स्थितियों में समीकरणों के अनुप्रयोग से संबंधित उदाहरण। अगली वीडियो में हम इनसे जुड़ी कुछ मिथ्या धारणाएँ समझेंगे। धन्यवाद।